गुड मॉर्निंग एवरीवन ये हमारी होमवर्क शीट फाइव है। इसमें आपको अलग अलग चीज़ें दी हुई है। जैसे फ़र्स्ट है हमारा कर्सिव Writing. तो इसमें मैंने चार वर्ड्स लिखे हैं ए बी सी डी तो आपको कैसे लिखना है? जैसे ये फोर लाइन वाली मेरे पास नोटबुक है तो उसमें मैं लिख के बता रही हूँ आपको। ऐसे करके ऐसे करके, ऐसे। ये हमारा ए बन गया, ये हमारा बी बन गया, ये हमारा सी बन गया और ये हमारा डी बन गया। ऐसे ही आपको ये लाइनें कंप्लीट करनी है। उसके बाद हमारा है टेबल्स। तो टेबल हमारा शुरू में है वन का। तो वन वन ज़ा वन वन टू ज़ा टू, वन थ्री ज़ा थ्री, वन फोर ज़ा फोर, वन फाइव ज़ा फाइव, वन सिक्स ज़ा सिक्स, वन सेवन ज़ा सेवन, वन एट ज़ा एट, वन नाइन ज़ा नाइन, वन टेन ज़ा टेन। ये हमारा टेबल्स है। उसके बाद है हमारे पास write days of the week name, जो हमारे सप्ताह के नाम होते हैं वो लिखे हैं मैंने। जैसे S U N D A Y Sunday, Sunday means रविवार। M O N D A Y Monday, Monday means सोमवार। T U E S D A Y Tuesday, Tuesday means मंगलवार। W E D N E S D A Y Wednesday बुधवार। T H U R S D A Y Thursday वीरवार। F R I D A Y Friday शुक्रवार। S A T U R D A Y Saturday शनिवार। उसके बाद है हमारे पास, ये आपको लिखनी भी है और याद भी करनी है, जिस जिससे आपकी हैंडराइटिंग इम्प्रूव होगी। Twinkle twinkle little star, how I wonder what you are, up above the world so high, like a diamond in the sky. ये मैंने एक पोएम लिखी है ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, जो आपको लिखनी भी है और पढ़नी भी है। उसके बाद है हिंदी की हैंडराइटिंग। तितली, एक तितली कविता है। सुबह सवेरे आती तितली, फूल फूल पर जाती तितली, रंग बिरंगे पंख सजाए, सबके मन को भाती तितली। उसके बाद है colour the traffic lights with crayons. उसके बाद हमारे पास ड्राइंग का है। ये मैंने एक ट्रैफिक लाइट बनाई है। जैसे फर्स्ट है रेड, येलो, ग्रीन। आपने सबने देखा होगा कि ट्रैफिक लाइट में हमेशा ट्रैफिक लाइट में हमेशा आपने देखा होगा फर्स्ट लाइट होती है रेड, फिर होती है येलो, फिर होती है ग्रीन। रेड मीन्स होता है रुकना, येलो मीन्स होता है तैयार होना और ग्रीन मीन्स होता है चलना। Thank you.